नमस्कार साथियों, मैं हूं जनकलाल राठौर, स्वागत है आपका हमारे चैनल Chhota kisaan में। साथियों, दिन का टेम्परेचर बहुत ही अत्यधिक रूप से बढ़ चुका है, लगभग लगभग 48 से 49 डिग्री सेल्सियस तक तापमान पहुंच चुका है। अब आपको यह आइडिया हो गया होगा कि इस तापमान में जीवन कैसे संभव हो पा रहा है, और अगर इसको आप रिलेट कर पा रहे हैं तो अब धान की खेती करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, नर्सरी देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, और इस स्थिति पर धान की नर्सरी को हम स्वस्थ कैसे ग्रो करवा सकते हैं, धान की नर्सरी का 100% जर्मिनेशन कैसे ले सकते हैं, धान की नर्सरी हम खेत में देने से पहले हम क्या प्रिजर्वेशन करें, या फिर जब धान के जो बीज है जब अंकुरण के बाद हम खेत में डालें या फिर हम जो सूखा बीज डालते हैं तो हम 100% अंकुरण कैसे लें और स्वस्थ अंकुरण कैसे लें, यह एक बहुत बड़ा मुद्दा हो चुका है। वैसे तो अब मानसून उठ चुका है पश्चिम बंगाल से और लगभग लगभग के 10 दिन के अंदर अंदर हमारे यहाँ चिटपुट बारिश हो सकती है, देखने को मिल सकता है, लेकिन अभी के डेट में गर्मी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा भयंकर गर्मी। तो अब हम यह जानने की कोशिश करते हैं, यह समझने की कोशिश करते हैं कि धान की नर्सरी में हम क्या-क्या सावधानी रख सकते हैं धान की नर्सरी देते समय। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि धान की नर्सरी देते समय आपको एक सावधानी रखनी है, वह है बीज की उच्च क्वालिटी। मतलब कि बीज आप उच्च क्वालिटी वाला ही चुनाव करें, बढ़िया बीज चुनाव करें, बोल्ड बीज चुनाव करें, परिपक्व बीज का चुनाव करें। वैसे तो हर एक किसान अब नई पैकेट, नई बीज, नया, अ, वैरायटी खरीद करके लाता है तो वह परिपक्व ही होता है, उपचारित होता है और बेस्ट क्वालिटी का होता है। लेकिन कई सारे किसान अपने घर के बीज का भी उपयोग करते हैं, जो कि, अ, एक स्वाभाविक सी बात है, करना भी चाहिए। ऐसी बात नहीं है कि वह उत्पादन कम देता है, उत्पादन भी बढ़िया देता है, लेकिन आप इसको भी क्या है कि बीज का सिलेक्शन करने का भी एक प्रक्रिया लंबा हो जाता है। अब दूसरा है कि आप नर्सरी देने से पहले धान का जो आप गीले नर्सरी देना चाहते हैं तो अंकुरण करने का क्या व्यवस्था आपके पास होना चाहिए। अंकुरण करने के लिए जब धान की आप दो बीज ले सकते हैं, पहला बीज आप लेते हैं कौन सा, मोटा, या दूसरा ले, दूसरा लेते हैं पतला। तो पतले धान की बीज के आप अगर भिगोएंगे धान को तो आप अगर 12 से 15 घंटे भी भिगोएंगे तो चल जाएगा, 10 से 12 घंटे भी भिगोएंगे तो चल जाएगा, क्योंकि उनका पतला छिलका होता है। लेकिन आप मोटा बीज जब लेते हैं, मोटा धान वाला लेते हैं, तो उनका छिलका मोटा होता है और उसको कम से कम 18 से 20 घंटे आपको भिगाना रहता है। अगर आप इतना नहीं भिगाए हैं तो आपको बाद में जर्मिनेशन की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। मेरे यहाँ देखा गया है और मैं कई सारे केस ऐसे हैंडल किया हूँ, तो मैं बता रहा हूँ। और आप अगर लगभग लगभग 18 से 20 घंटे अपने धान को नर्स, धान की जो दाना है उसको पानी में भिगोए हैं, उसके बाद आपको लगभग लगभग 24 घंटे के आसपास जूट के बोरे में, अगर जूट के बोरे में दबाना है, और अगर आपका मिट्टी नीचे, मतलब नीचे का फर्श जो सतह है वह मिट्टी का है तो बहुत ही अच्छा है इसके लिए। अगर आप ये भी नहीं है तो आप नीचे जो पैरा होता है, धान का पैरा होता है, नीचे धान का पैरा डाल दें, उसके ऊपर जूट का बोरा डाल दें, उसके ऊपर आप जो गीला धान है उसको छान करके डाल दें और उसके ऊपर फिर से जूट का बोरा डाल दें और ढक दें। 24 घंटे के लिए ढक दें। 24 घंटे से पहले उसको खोलना ही नहीं है। 24 घंटे के बाद आप खोलिए तो आप देखेंगे कि थोड़ा-थोड़ा अंकुरण आपके धान पर आ चुका है। अगर यह अंकुरण आपके धान पर आ चुका है तो आपके जो धान है, जो दाना है, वह खेत पर बुआई के लिए तैयार हो गया। आप उसको जाइए और जो भी आपका खेत का प्लानिंग है, मतलब कि हम सूख, मतलब अब आप अपने खेत पर जाइए, खेत की जो तैयारी किए हैं, खेत की तैयारी में भी मैंने बताया है कि गीली नर्सरी देने के लिए चूंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो आप पहले क्या करें, जुताई करवाकर खेत में पानी भरा दें। जुताई करवा के खेत में पानी भरा दें। वह पानी मिट्टी की जो हीट है उसको एब्जॉर्ब करके और पानी जब गर्म हो जाएगा तो उस पानी को शाम को, सुबह गर्म हो, सुबह से शाम तक गर्म हो जाएगा, शाम को खोल दें। शाम को खोलने के बाद बढ़िया मचाई करके और बढ़िया प्रॉपर बेड बना करके और उसके ऊपर बेड अपने अनुसार बनाएं। मैंने पिछले वीडियो में बता चुका है कि कोई निश्चित वो नहीं है, आप अपने सुविधा अनुसार बेड बनाएं। दो मीटर, दो मीटर चौड़ा हो, दस मीटर लंबा हो, तीन मीटर चौड़ा हो, दस मीटर लंबा हो, डेढ़ मीटर चौड़ा हो, दस बीस मीटर लंबा हो, अपने सुविधा अनुसार बेड बनाइए और उस बेड पर अपना बीज का छिड़काव करें। आपके धान के जो अंकुरण हो चुका है, जब अंकुरण हो चुका है तो आप खेत में उसको नर्सरी के लिए छिड़काव करेंगे। छिड़काव करने के लिए मैंने बताया था खेत की तैयारी कैसे करनी है, तो खेत की तैयारी आप कर चुके होंगे। आप गए और आपके खेत की जो पानी है वह पानी को खोल दिए। उसके बाद आप मचाई थोड़ा सा करके, और ह-, हमेशा याद रखें छिड़काव जो धान का अंग-, नर्सरी के लिए है वह शाम के समय करें। जो बीज को डाल रहे हैं आप नर्सरी के लिए बेड पर, वो शाम को करें, ताकि दिन में अगर सुबह करेंगे तो सुबह से शाम तक जो भी धूप पड़ेगा वो नर्सरी के जो लिए जो आप दाना डालें उसके अंकुरण पर पड़ेगा, और जब पानी गर्म होगा, दाना गर्म होगा तो अंकुरण भी गर्म होगा और सड़ने की स्थिति आ सकती है, बजक जाता है, इसको हम इधर बोलते हैं धान बजक गया। तो यह स्थिति आने पाए न आने पाए, इसलिए आपको यह शाम को करना है। तो शाम को यह करने से पहले आप जब करेंगे तो लगभग खाद की मात्रा मैंने बताया है पहले भी, तो एक बार और बता दे रहा हूँ, लगभग दो किलोग्राम यूरिया, डेढ़ से दो किलोग्राम, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें, छः किलो बीज के लिए बता रहा हूँ। और इसके बाद दो किलोग्राम डीएपी और इसके बाद एक किलोग्राम पोटास, तीन एक आपको खाद लेकर के लास्ट में मिला करके और अपना बेड प्रॉपरली बना देना है। बेड प्रॉपरली बना करके और अपना जो दाना है उसको आसानी से छिड़काव कर दें। छिड़काव करने के बाद आप देखेंगे कि दो दिन के बाद आपका दाना से जो सूजी निकलने लगेगा, मतलब हल्का आपके दाने से पौधा निकलने लगेगा और हरापन ले आएगा दो दिन के बाद।
तुरंत डालेंगे, कल से नहीं हो जाएगा या दो दिन के बाद से होगा। और इसके बाद अगर आपने बढ़िया प्रबंधन किया है तो लगभग चौदह से पंद्रह दिन में आपका नर्सरी तैयार हो जाता है। अठारह दिन से आप ट्रांसप्लांटिंग शुरू करिए, पच्चीस दिन तक वह धान पूरा ट्रांसप्लांटिंग हो जाना चाहिए। यह एक सही समय है। वैसे तो कहते हैं कि इक्कीस से बाईस दिन तक की नर्सरी सही समय है ट्रांसप्लांटिंग होने का, लेकिन ये है कि लेबर का मिलना, मजदूरों का मिलना, खेत की तैयारी, ये सब में थोड़ा समय लगता है। तो आप अठारह दिन से शुरुआत करिए और पच्चीस दिन तक किसी भी हाल में आप वह नर्सरी समाप्त कर दीजिए। इस प्रकार से आप टाइमिंग बनाइए तो बढ़िया आपको उत्पादन देखने को मिलेगा।